अब जे भार दोस्तों आपका स्वागत है आपके चनल में अज्ञति में आज हम बात करेंगे नंबर सिस्टम की नंबर सिस्टम क्या होता है अब इसको हिंदी में बोलते है संख्या कद्धति संख्या पद्धादी ठीक है आज हम पढ़ेंगे नंबर सिस्टम संख्या पद्धादी जैसा कि हम जाते हैं किसे की संख्या को उब्यक्ट करने के लिए हमें दस अंगों की जरूत होती है वह है जीरो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ टूटली दस संख्या होगी दीजिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस कि आठ एक और किसी भी संख्या को टेने के लिए हम दाई से पाई और से दाई दाई से एक कड़ा आजार साथ जानदा करों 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 डे लिखें दे जैसे तो संख्या दिया हुआ है जेसे को इसे हमस्य सब्दों में लिखना है कर सब्दों में लिखना है कि कुछ से लिए ठीक है एकाई वर दहाई सेकड़ा हजार दस हजार लाक तीर अगर इसके आगे अब प्रिसंख्या उतों तो लाक दस लाक क्रोंड दस क्रोंड इस तरह हो जाते हैं तो इसका हम नाम हैंगे सब्दों में जिसे लिखा है 2789 इसको हिंदी में लिखेंगे इकाई दहाई सेकड़ा हजार दहजार लाक दो लाक कि अधार हजार आधार हजार कि नव सूब आधार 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 कि इसी परकार और भी संख्या है जैसे कि इस तंख्या को हम लिखेंगे से इकाई दहाई सेकड़ा हजार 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 लाक दस लाक करून तर करूंड आधार करूंड छीयत्तर लाक बयारी सहजार पांसो एक इसको हम हिंदी में लिखेंगे 78 करूंड छीयत्तर लाक बयानिस हजार पांच सव एक ठीक है यहां पर डहाई क्या है जीरो है पांच सव एक ठीक है अब हम आगे देखेंगे देखेंगे सब्दों को अंकों में लिखना देखेंगे सब्दों को अंकों में लिखना जैसे दिया हुआ है दो लाक बीस हजार चार सो अंदरा अंकों में लिखना है अंकों में लिखना थीक अंकों में लिखना है देखेंगे दो लाक बीस हजार दो लाक बीस हजार चार सो अंदरा ठीक है इसी फिरकात करोंड आठ करोंड आठ करोंड मसमें लाक बीस और करोंड दो करोन, 6,607,202, 8 करोन, आठ लिखें, फिर 6,00, 0,70,202, 6,60,70,202,टी कैं, लिखें, एकाई जहाई सेगड़ा हजार, हजार दसजार लाग, दसलाग करोन आठ करोन च्छे लाख सब्तर हजार दो सो दो क्या दहाई के जगह पर सुन तो इसलिए हम दिखेंगे 202 ठीके अब हम बात करेंगे जातियमान आगे हम देंके जातियमान जातियमान क्या होता है किसी दी गई संक्ख्या को इसका अपना मान उसका जातियमान क्याँ जातियमान कराता है जैसे में दोका जातिमान कि ल्यान करना है ठीक है किसी भी संख्या में माली अत्मा संख्या दिया गया है इसमें के वह में दोका माल निकालना है तो मैंने खाए किसी भी संख्या में दिये गए अंग का किसी अंग का जातिये मान अर्था दो का जातिये मान उसका स्वेम का अपना मान होगा अर्था दो का जातिये मान दो ही होगा इसे प्रकार और देखेंगे तो अब इसमें हमें निकाल रहा है चार का जातिये मान तो मैंने के बहुत है किसी भी संख्या में किसी अंग का जातिये मान उसका स्वेम कर्वाल होता है तो चार का जातिये मान क्या होगा चार यह आपको एंसल देखेंगे अब हम बात करेंगे अस्थानिय मान क्या आता है अस्थानिय मान में किसी भी संख्या का मान अलग अलग होता है उसको अब इकाई रहाई सेटा करके देखेंगे जैसे कोई संख्या दिया है अस्थानिय मान इससे दिखा है मैं सभी का अस्थानिय मान ग्याद करना है सभी का अनतालीस छीहत्तर चोसट मैं सभी देखेंगे चार इकाई भेकाई धाई सेकड़ हचाट चार मल्टिप्लाई एक क्या हो जाएगा चार बिबद छे मल्टिप्लाई दस धाई टेरे क्यों जाएगा आट साथ मल्टिप्लाई हंड्रेट साथ सो हो जालेगा एक मल्टिप्लाई वन थाउजन एट हजार हो जाएगा क्योंकि हजार पे अब यह तषजार चार कितने एक है एक लिख के चार्ट जीरो क्यों रहेगा चार्डिस तर्जार यह आपका एंसर है इसी परकार जातिये मान आपको निगालना है का जातिये मान ग्यांत करना है अगर आपको को यह वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना लग भूले रहा है दन्यवाद कर दो कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ